सो स्टूडन्स अभी हम कर रहे हैं प्रेक्टिस सेट 3.2 ठीक है यह जो प्रेक्टिस सेट 3.2 है यह चीज आप पिछले स्टैंडर्ड एथ स्टैंडर्ड में कर चुके हो ठीक है सो इसमें कुछ भी अलग नहीं है ध्यान देना कोशन नमर वन अबसर्ड दे ट्रेंगल्स आपको दो ट्रेंगल्स देरेंगे उनको देखना है अगर तीनों साइड ट्रेंगल के सेम होते हैं तो वो होता है एस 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 साइड यानि साइड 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 अगर दो साइड और एक एंगल कॉमन है बलब सेम आ रहे हैं तो साइड एंगल साइड टेस्ट अगर दो एंगल्स और एक साइड से मारा है तो एंगल साइड एंगल टेस्ट और जबी आपको ट्रेंगल में 90 डिगरी यानि र हाइपोटेन्यूस, चीक है, हाइपोटेन्यूस साइट टेस्ट, सो चार टाइप के टेस्ट होते हैं, अब ज्यान से एक एक करके करते हैं, फर्स्ट कोश्चन, ट्रेंगल A, B, C, ट्रेंगल B, Q, R, आपको एक लाइन दिख रहे हैं, यहाँ पर एक लाइन मारी है, इसका है, मुलब साइट B, C, और साइट Q, R, कॉंग्रूएंट है, वैसे ही साइट A, C, और साइट P, Q, जूकी तीन-तिन लाइन है यहाँ पर, तो A, C और P, R, भी सेम है, इन दो ट्रेंगल में, तीन-तीन साइट्स कॉंग्रूएंट हैं, इसलिए, ट्रेंगल A, B, C, इस congruent यह congruent का sign है बनाब same है किसको triangle PQR को यह आपका main reason है यह आपको लिखना ही पड़ेगा कि वो ही आपको question में पूछा है state the test तो test का नाम क्या है side, side, side SSS test of congruence यह आपका main है फिर आपको दूसरा दिया है एक triangle दिया को x, y, z and triangle L, m, n यह 90 degree नहीं है ठीक है यह 90 degree से थोड़ा बड़ा है आप जहां से देखो x, y और L, m same है क्योंकि एक एक डंडी है angle x, y, z and angle L, m, n बनाब यह वो भी same दिख रहा है and पान में क्या है y, z और M, n यह दोनों भी same है इसका मलब क्या triangle x, y, z is congruent to triangle L, m, n q, side, angle, side यानी s, a, s test of congruence side, angle, side third one triangle p, q, r और triangle st, u आप देख सकते हो p और s, same दिख रहा है फिर side pr, जो do dash है वो side st, do dash है यह दोनों भी same दिख रहा है and last में आपको angle r और angle t भी same दिख रहा है इसलिए triangle p, q, r is congruent triangle st, u ठीक है reason क्या है दो angles है और एक side है जो same है इसलिए angle, side, angle test of congruence ठीक है last question fourth one triangle l, m, n triangle p, t, r इसमें ज़रा देखने की ज़रूरत नहीं है अगर अब ध्यान से देखोगे यह 90 degree है यह 90 degree है जब भी 90 degree आएगा right angle आएगा right angle आएगा उसको कहते है hypotenuse side test of congruence तो आपको यह side और यह side देखने की ज़रूरत नहीं है जब आपको right angle देखता है आग बन करके लिख दो triangle l, m, n is congruent to triangle p, t, q आपने देखा मैंने कहां से शुरूर किया अगर l, m, n किया है तो यहाँ पे मैं p, t, q, p, t, r करूँ है triangle l, m, n is congruent to triangle p, t, r reason क्या है hypotenuse side test of congruence hypotenuse क्यों बोला क्योंकि यह 90 degree है hypotenuse का spelling याद कर लेना hypotenuse easy as friends अच्छे से करना यह last year भी था इस साल भी अच्छे से बना दिया है कुछ भी doubts होगा तो पूछ लेना इसको practice करना ओर confident होना practice करोगे तब आएगा question number 2 करेंगे अगली वीडियो में